शहीदाने वतन के होसले थे दीद के काबिल वहाँ पर शुकर करते थे जहाँ पर सबर मुश्कल था असलाम अलेकुम एंड वेलकम टू फ्यूचर टीवी स्पेशल मैं हूँ आपकी मेजबा नर्जमन यूसुफ नाजरीन जैसे कि आप जानते हैं आज 6 सितंबर है योमे दिफाई पाकिसान है और आज के इस मौके पर हम अपने इस प्लैटफॉर्म से अफाज़ पाकिस्तान की बे लॉस कौम की खिदमतों और शहीदों को अपनी जान का कीमती नजराना पेश करने पर तहे दिल से खिराज अकीदत पेश करते हैं 6 सितंबर हर साल पाकिस्तान में नैशनल डे के तौर पर सेलिबरेट किया जाता है पाक भारत 1965 की जंग से वाबस्ता है जब पाकिस्तान जो है फता से हम किनार हुआ था आज इस मौके पर जो मौज़स महमान हमारे साथ मौजूद हैं उन्होंने पार्टिसिपेच किया था 1965 और 1971 की जंग में और उन्हें तम गए अम्तियास मिलिटरी से भी नवाज़ा गया था करनल रिटायर्ट मुक्तार एहमद बर्ट सहाब को खुशाम दीद कहेंगे असलाम अलकुम सर्व सबसे पहले तो हमारा जो नैशनल टे है आपको बहुत-बहुत मुबारक हो आपनी क्योंकि उस जंग में पार्टिसिपेट किया था तो बिल्कुल डिरेक्ली आपसे जाना चाहेंगे सर्क्या पस्मनजर था क्या हालात वाक आते हैं प्लीज हमारी नाज़ीन के साथ अब श प्लीज जंग थी हमारी जी और एक नया तजर्वा था और जंग का जो यह जो मकसद था वो यह था जैसे आपके इलम में है कि भारत ने जब से पाकिस्तान वजूर में आया है उसको अपने दिल से तसलीम नहीं किया और उसकी हमेशा यही कोशिश रही है कि किसी ना किसी त तरीके से पाकिस्तान को नुफसान पुचाया जाए और जबरदस्ती कश्मीर पे कबज़ा करके बैठा हुआ है और यह जो 65 की जंग थी यह एक किसम की आजादी की जंग थी इसमें कोशिश यह की गई थी किसी ना किसी तरीके से कश्मीर को जो जो जबरदस्ती कबज़ा क कि जब भारत के ओपर बड़ा प्रेशर पड़ा तो उन्होंने फिर हमारे जो बेनलकौामी सराथ ती उसके ओपर हमला कर दिया जो के गहर कनूनी था गहर इखलाकी था और मतलब उसकी जितने भी कंडेमनेशन की जाए हुआ हमारा ये ख्याल था कि शैद जंग जो है वो अज किश्मीर तक मैदून रहेगी क्श्मीरी लड़ रहे थे अपना जो बाकी सा बचाए वसले ने के लिए लेकिन कि उन्होंने हमारे उपर हमला कर दिया उनका ये ख्याल था कि पाकिस्तान की फाज जो है वो बार्डर्स पे मजूद नहीं है जबके हकीकत यह है कि उनकी कुछ भी हो सकता है बार्डर के उपर जब जंग जारी हो एक बड़ा मैदान खुला हुआ हो तो हम लोग दो गहंटे के नोटिस के उपर थे हमारे और भारत में फरक सिर्फ इतना है कि भारत की चावनियां बहुत दूर हैं और उनको कई दिन दरकार होते हैं हम लोग जो है वो पांच से च्छे आठ गहंटे तक वहां पहुंच जाते हैं बार्डर के उपर च्छावनी से निकल दे हैं तो चार पांच गहंटे का हमारा रस्ता होता है तो ये एक अजीब सी सूरत है आज थी उस वकत जबके हम इसमें वहां पे जब मामलात बिगरते चले गए तो प पता ही नहीं था कि पाकिस्तान की फौज जो है वो बार्डर पर डिपला है और इसमें जो सबसे एहम कारकरद की हुई वो पाकिस्तान आर्मी तो गरांड पे मौजूद थी हमारी पाकिस्तान एर फौर्स और इसके साथ हमारी नेवी इतीनों मसल्ह फौज जो हैं मिलके इन किये आपने सुना होगा जैसे एमेम आलम था उन्होंने तीन सेकंड में पांच जहाज इंडिया के किरा है ये वर्ड रिकार्ड है अब इसको शायद कोई भी नहीं तोड सकता ये ऐसा रिकार्ड है गिनीज बुक में भी है सब जगा है और ये मेरा ख्याल है कि बहुत मुश् थी उसके उपर उन्होंने हमला किया हमारे नेवल के जहाज उन्होंने और 110 पॉर्ड के बम होते हैं बड़ा एक आदमी नहीं उठा सकता उसको तो तीन आदमी उठा के लोड करते हैं वो तकरीबन तीन चार हमारे जहाज गए उन्होंने पचास पचास बम वांग करा है और वापस आए इसी तरी के से हमारी सम्मेरीन जो है उनके पानी में पिटती रही आपको पता है इस हवाले से पाकिस्तान आर्मी जो है वो तमाम जो वेस्ट पाकिस्तान का बॉर्डर था जो तीन प्रॉंग अटेग था उसको उनोंने संभाला और इसमें जो सबसे एहम रोल अदा किया जो फिल्ड मार्शल ऐयूग खान साथ आपने तकरीर की छे स्टंबर को वो तकरीर अगर आप आज भी सुनें तो एक दम वो आपके जिसम के रुआं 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 जो है वो खड़ा हो जाता है कि उन्होंने का कि इसको पता नहीं यह सेने किस कौम को ललकारा है और एहकामात दे दिये गए हैं और भारत की तोपों को खमोश जब तक नहीं करेंगे हम चैन से नहीं बैटेंगे वो एक ऐसा मतलब वलवला था जिसको के बियान नहीं किया जाता था इसके अलावा जो सबसे बात मैंने देखी वहां पर कि ज जोक तर जोक जो है वो बॉर्डर की तरफ जाना उनना शुरू कर दिया तो उसमें होता फिर क्या है कि जो आर्मी की मुवमेंट होती है उसमें दरहा रुकावट आ जाती है जी तो उनके लिए स्पेशल हमने चेक पोस्ट लगाएं और उनको रोकने के लिए खाने पीने का समान लाटियां उठाए हुए है हाकियां पकड़ी हुई है और डॉक फाइट तो वो खड़े हो के बार देखते थे जैसे कि कोई बात ही नहीं है हाला कि कोई ऐसा लड़ाई का को तजर्बा नहीं था बहरा लला तारा ने कामिया भी अता की हो तो आपको पता है जो उनके जो जर्नल साब थे वो तो कह रहे थे जी हम लाहूर में शाम का खाना खाएंगे और नाश्ता भी करेंगे वहां पर जी बलकुल भारत की जानब से इस तरह के स्टेटमेंट्स आते ही रहते हैं जी हम बलकुल तो वो अगर देखा जाये तो आज फिर वही बात जो है वही च सामने आ रही है कि चोवन साल के बाद सिक्स्टी फाइव सब दोजार और नहीं चोवन साल बनते हैं एक बार फिर हमें भारत ने एक लिहास ललकारा है जो जो आकूपाइट कश्मीर है जिसको मकबूदा कश्मीर कहते हैं वहां पर आपने देखा होगा 29 रोज से कर्फ्यू नाफिज है और उनके आइन में दिया हुआ था कि ये जो हिस्सा है इसकी स्पेशल स्टेटस है जम्मू कश्मीर की उसको उन्होंने पांच अगस को आइन का हिस्सा बना लिया है और तमाम बेनलक्वामी जो काइद कवानीन हैं उनकी दजियां काड़ दी है और एक कवाम मत साथ रहना चाहते हैं अजाद रहना चाहते हैं और लेकिन इसमें सिर्फ ये है कि जो बेरून ने हमारे मुमालिक हैं उनकी तरफ से जरा जिस तरह से रिस्पॉंस आनी चाहिए कश्मीरियों के हवाले से वो हमें नहीं मिली है तो उसके लिए अभी प्राइम मिनिस्टर रहे हैं 27 सब्टेंबर को और वो अपना भरपूर इसका जो है उनाइट डेशन स्पीच पे जो है करेंगे और तो कश्मीर के मसले को उठाएंगे तो अभी ये जो सिल्सला चल रहा है भारत का भारत को आपने देखा होगा कि हर मास पे हमने शकिस्त दी है लेकिन बदकिसमत करती से हम कश्मीर को अजाद नहीं करा सके और उसकी बन्यादी वज़ा यही है कि वह जो बैनुल कौमी कुवते हैं वो बीच में आ जाती हैं लड़ाई बंद करवा देती हैं और मामला जो है वो वैसे का वैसा रह जाता है तो इस दफ़ा जो सूरत हाल है वो टुटली मु नहीं है हम उनको सिर्फ अपनी एक मौरल स्पोर्ट देते हैं और हम दुनिया में इस मसले को उजा करने कोईश करते हैं हमें 65 की लड़ाई जो है जो आपने 55 का जिकर किया क्योंकि उसी हवाले से आज बात हो रही है पूरी कौम एक पेश पे थी पूरी कौम और सबसे जो एहम उस वकत सिर्फ एक रेडियो पाकिस्तान हुआ करता था जो कि हर गहंटे के बाद बुलिटन देता था और उसमें एक बड़ी खास वाज है आपको तो चाहिए इलम ना हो उसका नाम ता शकील आप शकील आप शकील आप शकील आपकी जबानी खबरें सुनी हैं तो वो आज दुबारका में ये हुआ तो फलानी जगा ये हुआ ठीक ठीक निशाने लगाए और रिकारडेड अगर आप सुनें तो आज भी ये जो कौम है ना ये उसी जजबे के साथ मेरा ख्याल है तियार होगी और शायर थे उन्होंने बड़े अच्छे कौमी नगमें लिखे म मैडम नूर जहां उनने बहुत बहुत बेहतरीन किसम के गाने गाये मतलब ये है कि जिसमरा ये उन्हों को और फाजी जवानों को प्रवोक करती थी और उनको बड़ा है मतलब फिर जब हमारे जो जग खतम होगी थी तो वहर माज़ पे जो हमारे ये आर्टिस्त है ये सब बॉर्डर्स के उपर गया है और उन्होंने अपने जोर दिखाए तो पाकिस्तान की फाज़ है कि सबसे बड़ी बाद जो आया वो ये है कुवत एमानी जजबा एमानी हमारी बरतरी तो कभी इंडिया से होई नहीं सकती सिर्फ अब ये फर्क ही हो गया है कि उस वक्त जब 65 कट के लड़ाई हुई है तो हम एटमी कुवत नहीं थे आज अलहम्दोलेल्ला कौम ने कुर्बानियां दी हैं अपना पेट काट कर एक हमाज़ा एक एक एटमी कुवत में तबदील हो चुके हैं और शायद यही बज़ा है कि स्ट्रेंथ है हमारी बज़ा है यह बहुत पास थी अभी अलहम्दोलेल्ला हम लोग अलगा टैंक बना रहे हैं जहाज अपने बना रहे हैं एरो प्लेंज अपने बना रहे हैं शिप बिल्डिंग है सम्मेरीन्स हैं यह तमाम चीज़ें अब पाकिस्तान खुद त्यार कर रहा है जी और कुछ चीज़ें हम जो हैं बह प्रोडक्शन की वो डिस्पले हम करते हैं तो बात हो रही थी सिक्स्टी फाइव की जो स्पिरिट है वो एक बार फिर हमें रिवाइव करने की जरूरत है कौम जो है उसको एक दफ़ा फिर ये एक होके थाबत करना पड़ेगा कि हम जब असल मसले जो आते हैं जो नैशनल उसके अंदर फिर पार्टी का सवाल नहीं होता उसमें फिर पूरी कौम जो है वो भरपूस साथ देती हैं और उसको आप यगीना आप सियासत की नजर तो नहीं कर सकते हैं अगर आपको एक पेच पर आना है तो आपको बिला तफरीग पर आगे बढ़ना होगा कौम के मफा पार्मेंट है इस वकट वो यह है कि हम जो सफार्थी स्था के उपर है उसको जड़ा थोड़ा हम और उसको मजीद तेजी लेकर आएं और सारी दुनिया में बावर कराने की कोशिश करें कि ये जो भारत है जो मूदी सरकार है ये एक टेररिस्ट आर्गनाइजेशन है आर सर्फ यही नहीं कि कश्मीर में वो जल्मों सित्म कर रहा है बलके भारत के अंदर भी आपने देखा होगा आईसोलेटेड ऐसे वाकियात हो रहे हैं जिसमें मुस्लमानों को पकड़ के मारा जा रहा है बिरकोल गुजरात के वाकिया तो किसे से चुपे नहीं ये बासाम में सोचल मीडिये पे डाली हैं आपने यकीन देखी होंगे तो ये सारी दुनिया में ये फैली जा रही है अब ये है कि इसका फरक इतना पड़ा है कि अब जो इंटरनेशनल प्रेस है वो थोड़ा हमारे साथ आप अमारा साथ दे रही है और कश्मीर में जो जो जल्म से तब ह उसके हवाले से भी बात कर रही है achter हमारा जो विव पॉइंट है उसको आप बेहतर तरीके से दे रही है मुजी सरकार जो है वो यह समझने से कासर है कि उसके अपने मुलक के अंदर जो है वो ऐसी तैरीके चल रही है जैसे नागा लेंड है उन्होंने अजादी का एलान कर दिया है जिसी के तामिलनाडो वाले हैं सिक उन्होंने काया कि हम अलैदा खालस्तान सूबा चाहिए तो वो भी टुकड़े होने की तरफ जा रहा है तो ये दिन दूर नहीं है लेकिन इसके लिए जरूरी है कि हम पूरी कौम जो है वो मिलकर इस वकत कश्मीरियों का साथ दे और हर फोरम पे जहां भी हम कोशिश हो सकती है हम अपनी इस आवाज को टाएं माशाला भी हम बलबहार लिहाज से कुछ लोगों का ये ख्याल है कि पाकिस्तान फौर्जा है वो हमला क्यों नहीं कर देती ठीके हमले ऐसे नहीं होते हैं अगर उसने 65 में किया तो उसको उसकी मूँ की कानी पड़ी तो पाकिस्तान जो है वो अमन पसंद मुलक है और अल्टिमेटनी जब लड़ाई होती है तो लड़ाई के बाद आप ने देखा हो का मेज बैठकारी फैसले होते हैं तो पाकिस्तान ने बार बार भारत को अंदिया दिया है कि आएं बैठें और बात करें और उसके बाद लड़ाई जग्डे में किसी का फाइदा नहीं इसलिए वजीर अजम अमरान खाने वो बार बार ये बात दोरा रहे हैं कि लड़ाई का कोई फाइदा नहीं होगा दोने मुलत तबाव हो जाएंगे तो सब का नुफसान होगा तो मैं यह समझता हूँ कि अब चन्द दिनों में चन्द हफ़तों में कोई यकीन थोड़ी बहुत तब्दीली जो है वो भारत के रवईये में आनी चाहिए नहीं आएगी तो यह तो एक हकीकत है कि अब जो कश्मीरी जिन्होंने अपना ये मूवमेंट शुरू की है वो किसी अब कुर्बानी से द्रेग नहीं करेंगे और आप नवे लाग कश्मीरियों को कैदी नहीं बना सकते हमेशा कली ये कर्फियू नहीं लगा सकते आपको एक दिन कर्फियू जो है वो उठाना पड़ेगा अभी हो सकता है कि जब यूनाइटिड नेशन में जो इजलास हो रहा है सेप्टेंबर में उसमें यकीनन इस तरह की जो बात है वो नहीं और एक हमारी और भी जो इसमें हमें फाइदा पहुँचा हुए ये है कि 1965 के बाद ये फर्स टाइम यूनाइटिड नेशन सेक्यूरिटी काउंसल ने कश्मीर का मसला अज़ खुद मरलब उठाया है और कश्मीर के अपर उन्होंने बात की है और ये अपने आप में खुद एक बहुत बड़ी कामिया भी है और इसी तरीके से आपने देखा हो कि यूरुपिन यूनियन उन्होंने भी कश्मीर के हवाले से जो करादार पास किया है और उन्होंने ये का है कि भारत को फौरी तो पर लेकिन मुक्तार सब हम देखते हैं क तो 69 की जंग की बात किज़ें तब ही भारत की जानेब से international border cross किया गया international rules को violate किया गया अभी भी हम उसी धहाने पर खडए है भारत की जानेब से जो वरिया चारीए आप नहीं समझते कि international international जो पूरम्स उन्हें अब आगे बढ़कर कम असकम जो human rights की तंजीम है अमिनस्टी इंटरनाशनल जो बड़ी बड़ी तंजीमें बाते ही करती हैं उन्हें आगे आना चाहिए अच्छी स्कॉस पूल किया है हम भी यही मेडिया है जै और वदिर आखम हैं वो भी यही बात कर रहे हैं के जो दुनिया है वो क्यों खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है क्या उनको नजर नहीं आता कि कश्मीर में क्या हो रहा है कि 28 दिन से 35 दिन से कर्फ्यू नाफिज है छोट छोटे बच्चे हैं कोई बिमारी है कोई सो किसम के प्राप्लम्स होते है खाने पीने का समान नहीं है पानी के मसले है, गैस के मसले है हास्पिटर जाने के लिए प्राप्लम्स है अब तो जो बेसिक्स हैं जिर्ड़ी वह सारी बंद की हुए है सब ठेम हो चुकी है खराप नहीं है, अद्भीया की खिलत है और अमवार तो रही है कि जो हमारी आलमी कुवत हैं, उनका जमीर क्यों नहीं जाग रहा, खाली वो एक लिप सर्विस क्यों कर रहे हैं, इसी लिए मैं कह रहा था कि हमें एक एग्रेसिव सिफारतकारी की जरूरत है, और इसके लावा जैसे मैंने कहा कि हम जंग नहीं करना चाहते हैं, जंग का कोई जंग जो है, वो खुद एक मसला है, जंग मसले हल नहीं करती, जंग मसाइल पैदा करती है, लेकिन ये है कि नरिंदर मुदी तो नोन है ना, एंटी मुस्लिम आपको पता है, जब वजिरहाला था गुजरात का, उसने वहां पे जो कितने दो, ढ़ाई जार मुस्लमान उसने उसके जाने से तो हमेशा इस तरहां की मूपमेंट्स चलाएगे, तो मतलब यह है कि वो तो नोन है, और उसको उन्होंने वोट दिया है, और टू थर्ड मेजॉरिटी लेकर आया हुआ है, वो इसलिए उसने अपने ही आइन को तबदील कर दिया है, अलांके ये जो आर्टि और इसने बस उसको चेंज करती है, ठीक है, मुक्तार साब उन्ने सो पैसिट की जंग की तरह वापस आते हैं, मैं आप से जाना चाहूंगी, क्योंके वो एक अन्प्रोवोक असरप्राइस अटैक था इंडिया के जाने से, आपकी डेप्यूटेशन उस वकहां थी, स्पैसि लड़ाई थी, तो रहर हर इनसान खौफ भी खाता है, गबराता भी है, तो इनिशिली दो चार दिन तो काफी मैं टेंशन में था, क्योंके ऐसा लाइफ फायर, इस तरह से फायरिंग जो होती है, लाइफ वो मैंने कभी जिन्दगी में देखी नहीं थी, लेकिन जब वो हम काड़ी में डालके, अम्बुलेंस में डालके उनके साथ जाना होता था, क्योंके एक तरीका एकार है, तो उसके बाद फिर जब मैंने डेड बाड़ी जखी, जखमी लोगों को देखा, तो फिर जो दिल है, वो मेरा बिलकुल एक मजबूत हो गया, मैंने का, ये भी तो किस वलवला था, आप यकीन करें कि हस्पतालों के बाहर, लोग लाइने लगा के खड़े होते थे, खोन देने का, और एक से ये भी आगी थी, कि जो सिरिंच सोती है, वो खतम होगी थी, लेकिन लोगों का रश नहीं टूट रहा था, वो इतनी अपने अवाम, जो है, अपने फ राका कबजे में किया, काफी कैदी हमने बनाए, उसका साथ और समान पकड़ा, कंप्लीट रेजमेंट की रेजमेंट जो है, तोप खाने की, वो हमने कबजे में ली, तो उस लिहाद से अगर देखा जाए तो, वो सारी दुनिया ने, ये मतलब का कि पाकिस्तान की फौज, बेहतरी इन फौज है, और ये लड़ाई जो है, आपने देखा, वो सतरा दिन रही, और हराद दिन, क्योंकि जब लड़ाई होती है, तो फिर कोई, कोई समझ नहीं आती कि क्या होने वाला है, नेक्स टेप क्या होगा, तो ये एक बड़ा तजर्बा था हमारा, ये ये इसको फिर जंग को लाइटली लेता है, पहली बात तो ये है कि जब कोई भी शक्स जो है, वो फौज में बड़ती होता है, तो वो नोकरी करने नहीं जाता, नोकरी तो सब करते हैं हम लोग, वो एक उसका एक जज़बा होता है, कि मैंने कौॉम की खातर, मैंने ऐसा काम करन हैं जिसे के लोग याद करें और कौम भी याद करें कि हरे का काम नहीं है अभी आपने देखा होगा कितना बक्वास आता है सोशल मीडिया पे फौर्च के खिलाफ कि जी तन्खाएं लेते हैं फिराना माई भेजती हैं उनको बलाएं लेते हैं कि आपकी जो जिन्दगी है वो इतनी टफ लाइफ है इतनी टफ लाइफ है कि जिसका अंदादा लगाना मुश्किल है वो ही है जो इसको मतलब या है कि जो इस काम में है आप देख लें जिस तरह से नौर्ट वजीरस्तान में सौथ वजीरस्तान में ऑपरेशन हुए और आज पाकिस्तान में आपने देखा हुगा जो अमन काइम है यह हमारे फवाज की कुरबानियों से हासल हुआ है और जो भी आदमी जाता है वो गाजी है या शहीद है और हमें इस बात की खुशी है कि उस वकत जो 65 में जो महौल था वो एक ऐसा महौल था कि पूरी कौम बचा बचा आप अदादा करें कि उन सब पूरे दिनों में लड़ाई के दिनों में एक भी चोरी का वाक्या कही नहीं हुआ यानि कि आप अदादा करें एक भी चोरी का वाक्या नहीं हुआ सब लोगों ने मतलब तोबह कर ली और वो कौम के साथ मिल गए कि नहीं यह मौका नहीं है क्योंकि मेरे खार से जो पैशन था अस अल्टारिटी का अपने बतन के साथ जो महबत थी वो एक पीक पर थी अप क्या पैगाम देना जाएंगे आज नेशनल डे है पाकिस्तान का डिफेंस के एक दफ़ा हमारे उपर फिर मुसीबत के पहार तूटे हुए है भारत हमारा अदली दुश्मन है और उसकी कोशिश है कि वो हमें खतम करे लेकिन ये मुलक अल्ला के नाम पे बना हुआ है और हम मैं नहीं समझता कि कोई दुनिया की ताकत इसको खतम कर सकती है मेरा इस मौके पेगाम यही है आप अपने मुलक से महबत करें आप अपने मसला अफ़ाज से महबत से पेश आएं और उनकी कुर्बानियों को कभी फरामोच ना करें और ये इन्शाला हमारी जो मसला फ़ाज है अभी भी पूरी तरह से तैयार है अलर्ट है और पैठी हुई है इस इंतजार में जैसे ये उनको को हुकम मिलेगा वो उसको बजा लाएंगी और कौम के एतमाद को कभी ठेस नहीं पुचाएंगी और कौम की उमंगों पर पूरा उतरेंगी ये पाकिस्तान की फाज है ये पाकिस्तान के अवाम की फाज है ये इसलामी फाज है ये मतलब ये है कि ये किसी को नाउमी नहीं करें और यकिन आप सब के लिए एक यही पैगाम जरूर देना चाहेंगे कि क्रिटिसाइज करना बहुत असान होता है लेकिन उस पैशन के साथ अफाज़ पाकिस्तान के साथ खड़े होना और हर मुकाम पर हर महास पर डट कर मकाबला करना यह एक बहुत ही मुश्कल काम है करनल प्रिवलेजन प्लाजियर तो हैव यू ऑन दिस स्पेशल शो आफ यूचर टीवी यकीन आप की तरह के जो लोग होते हैं वो इंस्परेशन है नई नसल के लिए ताके उन्हें भी यह पैगाम मिल सके कि पाकिसान से महबत करें क्रिटिसाइज न करें और प्रोग्राम के आ झाल